बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। एजुकेशन डिपार्टमेंट से फिफ्थ थर्ड सेमेस्टर के course General Method of Teaching में हम एक नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे। And today our topic is lesson planning and principles of lesson planning. Now look at this picture. जब एक टीचर क्लास में जाता है तो उसके जहन में जाने से पहले मुख्तलिफ़ तरह के सवालात होते हैं। What am I teaching, how will I teach it, how will I know if the students understands, और who am I teaching. वो कैसे पढ़ाएगा, किन को पढ़ाएगा, क्या टेक्निक्स इख्तियार करेगा, ये सब बातें उसके दिमाग में चल रही होती हैं। और इन्हीं बातों को जब वो प्लान करता है कि कब क्या करेगा, इसी चीज़ को हम लेसन प्लानिंग कहते हैं। अब हम देखते हैं कि what is lesson planning. The process of thinking through and writing down a plan. ठीक है, एक प्लान को लिख लेने का नाम है for the teaching of and learning within a lesson that I will be teaching to a specific group of students in a specific place at a specific time. यानी एक ख़ास वक्त में एक ख़ास जगह पर आप स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए जो प्लान तैयार करते हैं वो लेसन प्लान कहलाता है। And lesson planning, Goods define lesson plan as outline of the important points of a lesson arranged in the order in which they are to be presented to students by the teacher. एक टीचर जो प्रेजेंट करेगा स्टूडेंट्स को वो किस तरतीब से करेगा, उसकी अरेंजमेंट क्या होगी, उसके इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स की वो आउटलाइन बना लेगा जिसको हम लेसन प्लानिंग कहेंगे। Now what is lesson plan? The organization of people learning activities and resources that are needed for a specific period of time in such a way the maximum learning will result from the experience. Maximum learning को हासिल करने के लिए, मैक्सिमम लर्निंग एक्सपीरियंस को यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर नताइज हासिल करने के लिए हम तमाम एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज़ करते हैं और उसको सेट कर लेते हैं कि हम उसको किस तरह से और किस तरतीब से प्रेजेंट करेंगे स्टूडेंट्स के सामने। The next is the teacher social, mental and emotional visualization of classroom experience. Visualization में जहन में लाता है टीचर कि वो सोशल, मेंटल और इमोशनल क्या सोच रहा है, वो क्लासरूम का एक्सपीरियंस किस तरह से करेगा, वहाँ पे क्या होगा, कैसे उसको मैनेज किया जाएगा, ये सब कुछ लेसन प्लान कहलाएगा।
The pool of ideas, ढेर सारे आइडियाज़ हैं टीचर के माइंड में about what is to be done and how it is to be done. क्या करेगा और किस तरह से करेगा, ये लेसन प्लान कहलाएगा। Now look at this picture. अगर लेसन प्लान को हम एक प्रोसेस के तौर पर देखें तो हम देख सकते हैं कि सबसे पहले क्या होगा, what will they learn, वो क्या सीखेंगे। जैसे आपकी कोर्स आउटलाइन है, आप बी एस पढ़ते हैं तो ये आप लर्न करना चाहते हैं, ये आप सीखना चाहते हैं, इसके सारे टॉपिक्स जो हैं वो सबसे पहले मद्देनज़र रखे जाएंगे। And the next is how will I assess what they already know, it means previous knowledge, पहले क्या जानते हैं उसको देखा जाएगा। And next is how will they learn it, वो कैसे सीखेंगे इसको, क्या मेथडोलॉजी होगी, क्या टेक्निक इख्तियार की जाएगी, क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा, इसको हम नज़र में रखेंगे। And then how will I know they learn it, कैसे जानेंगे हम कि वो इसको जान चुके हैं, उन्होंने इसका ताल्लुम हासिल कर लिया है, हम ये देखेंगे। और ये सब हम किसकी रोशनी में देखेंगे, जो हमने स्टार्ट में प्लान बनाया था, what will they learn, क्या सीखना है उन्होंने। ठीक है, यूँ लेसन प्लान एक सर्कल की शक्ल में चलता है और ऑब्जेक्टिव से स्टार्ट होकर एवैल्यूएशन पे एंड हो जाता है। This is the lesson plan. And now we will see the principles of lesson plan. असूल व ज़वाबित क्या हैं जब हम एक लेसन प्लान को बनाएंगे, उसको हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। Principle of clarity of objectives, बहुत क्लियर होने चाहिए ऑब्जेक्टिव्स। दो तरह के ऑब्जेक्टिव्स को हम मद्देनज़र रखते हैं, general objectives and specific objective. General objectives में वो ऑब्जेक्टिव्स शामिल हैं जो आप इस पूरे कोर्स को पढ़ाने के लिए मद्देनज़र रखते हैं, यानी इंग्लिश के कोर्स को पढ़ाने के लिए आप किन बातों को मद्देनज़र रखेंगे, डेफिनेटली आपके इंग्लिश के पढ़ाने के क्या मकासिद हो सकते हैं वो हम देखेंगे, वो बहुत क्लियर होने चाहिए। And then specific objective. Specific objective mean वो तमाम मकासिद जो आप सिर्फ उस स्पेसिफिक टाइम में पढ़ाने के लिए बनाते हैं, यानी कि उस टाइम पीरियड में, जैसे कि हम लेसन प्लान की डेफिनेशन में देखा कि स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव से मुराद वो ऑब्जेक्टिव हैं जो हमने उस ख़ास वक्त में ख़ास लेसन को और ख़ास जगह पे पढ़ाने के लिए हमने जो ऑब्जेक्टिव तय किए हैं वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव कहलाएंगे। ये बहुत ज़्यादा क्लियर होने चाहिए आपके lesson planning. It's the first principle of lesson planning. The second principle is principle of availability of resources and conditions. Lesson plan करते वक्त ये हमने ज़रूर देख लेना है कि क्या रिसोर्सेज हमें अवेलेबल होंगे, और क्या कंडीशंस होंगी। ऐसा तो नहीं है कि हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ें तय कर ली हैं जो हमें अवेलेबल ही नहीं होंगी और हमने लेसन प्लान में लिख दी हैं। बहुत सारे एविएट्स हैं जो हम लेसन प्लान में लिख रहे हैं और हमें अवेलेबल नहीं हैं। अगर वो अवेलेबल नहीं है तो हरगिज़ हरगिज़ आप उसे अपने लेसन प्लान में मत लिखिए। क्या चीज़ें आपको अवेलेबल होंगी, किस तरह के सरकमस्टांसिस में आप उसे इस्तेमाल कर सकेंगे और आपकी अप्रोच उन तक होगी या नहीं होगी, ये आपको देखना है लेसन प्लान को बनाते वक्त। अगर आप सिर्फ सिंपली लिख देंगे और आपको अवेलेबिलिटी नहीं है तो लेसन प्लान में इसको लिखने का कोई मकसद नहीं है। The next is principle of knowledge of entry behaviour. Entry behaviour में प्रीवियस नॉलेज, वो क्या प्रीवियस नॉलेज रखते हैं उसको अकॉर्डिंग आपने नेक्स्ट चीज़ को लेसन प्लान करना है। ऐसा नहीं हो सकता कि हम कोई बहुत हाई लेवल का लेसन प्लान कर लें जिसके लिए स्टूडेंट्स के पास कोई प्रीवियस नॉलेज नहीं है। तो एंट्री बिहेवियर को मद्देनज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The next principle is principle of maintaining the interest in the lesson. Interest level different students के लिए डिफरेंट हो सकता है। लेसन प्लान को देख को प्लान करते वक्त हमने ये देखना है कि हम किस क्लास के लिए उसको प्लान कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ें एक हाई क्लास के स्टूडेंट के लिए इंटरेस्ट रखती हों वो छोटे बच्चे के लिए भी इंटरेस्टिंग हो, और हो सकता है जो छोटे बच्चे के लिए इंटरेस्टिंग हो वो हाई क्लास के बच्चे के लिए इंटरेस्टिंग ना हो। तो हमने उसके अकॉर्डिंग चीज़ें अपने लेसन प्लान में शामिल करनी है और उसको मद्देनज़र रखना है। Principle of appropriateness of teaching methods and techniques, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है। उस लेसन को प्लान करते वक्त हमने ये देखना है कि कौन से अप्रोप्रिएट टीचिंग मेथड हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हम हर जगह पे एक ही मेथड का नाम जस्ट मेंशन नहीं कर सकते। हमें ये देखना है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए हमें कौन सा मेथड इख्तियार करना है, हमें एक जनरल सब्जेक्ट है तो उसके लिए क्या इख्तियार करना है। और हम देखेंगे कि बहुत सारे टॉपिक्स के लिए मुख्तलिफ रिक्वायरमेंट्स हैं, हर टॉपिक को हम हर मेथड से नहीं पढ़ा सकते। किसी के लिए लेक्चर मेथड चाहिए, किसी के लिए प्रैक्टिकल टेक्निक्स के इस्तेमाल की ज़रूरत होती है, इसलिए हम उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। Now the next principle is principle of active participation of the students. कोई ऐसी एक्टिविटी बीच में रखी जाए लेसन प्लान करते वक्त जिसमें स्टूडेंट्स के पार्टिसिपेशन को आप इंश्योर करें। कोई क्वेश्चन आंसर की एक्टिविटी हो सकती है या कोई और simple activity. The next is principle of providing feedback and reinforcement. Student को फीडबैक क्या दी जाएगी, रीइंफोर्समेंट मीन कोई तारीफ़ या कोई ऐसी बात जो हम करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग फीडबैक के लिए क्या क्वेश्चंस आंसर होंगे या क्या हमारी स्ट्रेटजी होगी, हम उसको लेसन प्लान के वक्त मद्देनज़र रखते हैं। The next is प्रिंसिपल ऑफ अप्रोप्रिएट वैल्यूएशन, उसका जायज़ा लेने के लिए हम क्या-क्या क्वेश्चन करेंगे, किस तरह से उसको लेके चलेंगे, हम ये चीज़ें देखेंगे कि प्रॉपर तौर पर वैल्यूएशन हम कैसे करेंगे। Principle of fixation of learning, fixation of learning कैसे फिक्स होगा? जो हम पढ़ा रहे हैं, जो हम बता रहे हैं स्टूडेंट्स को, वो क्या तादेर रहेगा, क्या वो दोबारा भूल तो नहीं जाएंगे? तो अगर छोटे बच्चों के लिए हम कोई लेसन प्लान कर रहे हैं तो उसमें ड्रिल मेथड को इख्तियार किया जा सकता है। जैसे टेबल्स याद करवाने हैं तो बार बार दोहराए जा सकते हैं, उसको लेसन प्लान में रखा जा सकता है। अगर कोई पोइम्स याद करवानी है तो ड्रिल मेथड फिक्सेशन हो जाएगी उसकी, उसको याद रहेगा दोबारा। इसी तरह मुख्तलिफ टेक्निक्स के ज़रिए हम फिक्सेशन ऑफ लर्निंग की भी ध्यान रखेंगे। प्रिंसिपल ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, लचक, वेरी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल। हमने लेसन प्लान किया और हमने काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ रख ली, और जब हमने उस लेसन को प्रेजेंट करने का टाइम आया, हमें पता चलता है कि वो हालात नहीं हैं, यानी किसी दिन बारिश हो गई, आपने कोई बाहर की एक्टिविटी अरेंज कर ली, या आपने कोई ऐसा कुछ कर लिया जिस दिन किसी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा एबसेंट हो गए, तो आप क्या करेंगे? तो उसमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आप उसमें थोड़े चेंजेस ला सकें, उस लेसन प्लान में चेंजेस ला सकें, टाइम के हिसाब से भी, एक्टिविटीज़ के हिसाब से भी, बाकी चीज़ों के भी हिसाब से भी उसमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए ताकि वक्त पड़ने पर आप उसको चेंज कर सकें। The next is create a realistic timeline. Realistic timeline को मैनेज करना है हमने लेसन प्लान में। हमने किस एक्टिविटी के लिए कितना टाइम रखा है, उसमें टीचिंग के लिए कितना टाइम होगा, क्वेश्चन आंसर के लिए कितना टाइम होगा, दीगर एक्टिविटीज़ के लिए कितना टाइम होगा, वो रियलिस्टिक होनी चाहिए, हकीकत पसंद। ऐसा नहीं है किसी ऐसी चीज़ के लिए हम बहुत से ज़्यादा ऐसी एक्टिविटीज़ रख लें जो रियलिटी में पॉसिबल ही नहीं है, तो हमारा सारा लेसन प्लान डिस्टर्ब हो सकता है। तो ये चीज़ बहुत मद्देनज़र रखनी है हमने। Okay, now activities in a lesson follow logical sequence. एक लॉजिकल सीक्वेंस में होनी चाहिए, एक बाकायदा तरतीब से होनी चाहिए जिसके अंदर पहले आने वाली चीज़ पहले हो और बाद में आने वाली चीज़ बाद में आई जाए। कोई ऐसी तरतीब हम ना रखें जिसको फॉलो करते वक्त क्लास में डिस्टर्बेंस पैदा होने का ख़तरा हो या दीगर तरह से टीचर को प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़े। ये तो थे कुछ प्रिंसिपल्स जिसको हम फॉलो करते हैं एक लेसन को प्लान करते वक्त। इस सो हमने इस लेसन इस लेक्चर में हमने देखा कि what is lesson plan, what is lesson planning and what are the principles of lesson planning. Okay, thanks for listening.